आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि रेखाएँ x माइनस तीन बटे दो बराबर y प्लस एक बटे माइनस तीन बराबर z माइनस दो बटे चार तथा x प्लस दो बटे दो बराबर y माइनस चार बटे चार बराबर z प्लस पाँच बटे दो परस्पर लंबवत है। तो हमें क्या सिद्ध करना है कि दोनों रेखाएँ परस्पर लंबवत है। रेखाएँ लंबवत होगी यदि रेखाएँ लंबवत होगी यदि उनके बीच का कोण यानी कि कोस थीटा बराबर क्या हो, जीरो। तो हमें सिद्ध करना है कोस थीटा बराबर क्या हो, जीरो होता है। अब रेखाएँ क्या हमें कार्तीय रूप में दी हुई है, यानी कि इनका रूप क्या हो गया, x माइनस एक्स वन बटे हुए ए बराबर y माइनस वाई वन बटे हुए बी बराबर z माइनस जेड वन बटे हुए सी। तो अब इससे तुलना करेंगे तो हमें दिक्कत हो जाए क्या मिलेगी, यानी कि ए बी सी के मान। तो रेखा पहली रेखा के लिए, रेखा एक के लिए, रेखा एक इसको मान लेते हैं हम पहली रेखा और ये दूसरी रेखा। तो रेखा एक के लिए दिक्कत हो जाए क्या हो जाएगी हमारे पास, ए बराबर हो गया दो, बी बराबर हो गया तीन, सी वन बराबर हो गया हमारे पास चार, सॉरी ये बी वन बराबर कितना है, माइनस तीन है, तो बी वन बराबर माइनस तीन। और रेखा दो के लिए ए टू कितना हो जाएगा, ए टू बराबर हो गया दो, बी टू बराबर हो गया चार और सी टू बराबर हो गया दो। तो रेखाओं के बीच कोण, रेखाओं के दी गई रेखाओं के बीच कोण निकाल लेते हैं। कोण कोस थीटा बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ से कोस थीटा बराबर होता है ए वन गुणा कोस थीटा बराबर होता है मापांक ए वन गुणा A two plus B one गुणा B two plus C one गुणा सी टू बटे में रूट ए वन का स्क्वायर प्लस बी वन का स्क्वायर प्लस सी वन का स्क्वायर गुणा root A two square plus B two square plus A two square plus B two square plus C two square. तो सारे मान रख देते तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, कोस थीटा बराबर मापांक दो गुणा दो प्लस बी वन का मान माइनस तीन गुणा चार प्लस सी वन का मान है चार गुणा दो हो जाएगा बटे में रूट ए वन का स्क्वायर यानी कि दो का स्क्वायर प्लस माइनस तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर गुणा रूट में आएगा यहाँ पे ए टू का स्क्वायर यानी दो स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर प्लस दो स्क्वायर। तो ये बराबर किसके होएगा, कोस थीटा बराबर मापांक चार माइनस बारह प्लस आठ बटे में रूट में कितना आएगा, चार प्लस नौ प्लस सोलह गुणा रूट में चार प्लस सोलह प्लस चार। अब ये कितना हो गया, आठ प्लस चार बारह, बारह माइनस बारह यानी कि जीरो बटे हुए कुछ भी उसका मान जीरो के बराबर होता है। तो यहाँ से मिला कोस थीटा बराबर जीरो। तो क्योंकि कोस थीटा बराबर जीरो कब होगा, जब थीटा बराबर हो पाई बाय टू, यानी कि दी गई रेखाएँ, इसलिए दी गई रेखाएँ परस्पर परस्पर लंबवत है। ये सिद्ध हुआ। सिद्ध हुआ। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।